Competition Hub के वीडियो लेक्चर में स्वागत है स्टूडेंट्स आपका। और आज मैं जो ऑनलाइन टेस्ट हुआ है नाइन, उसका सॉल्यूशन करवाने जा रहा हूँ। तो जो लोग टेस्ट में पार्टिसिपेट किए हैं वो अच्छे से अपना सॉल्यूशन देख लें कि आपने किस तरह से बनाया था और क्यों गलत हुआ था। तो इससे आपका क्लियर हो जाएगा कि कॉन्सेप्ट क्या है यहाँ पर रीजनिंग का। बहुत ही आसान क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ज़्यादा टफ नहीं हैं रीजनिंग के सेक्शंस या टीचिंग एप्टीट्यूड्स के। अगर चाहें तो इसमें हम 45 प्लस ला सकते हैं इसमें 50 में से, ठीक है। और मैं एक सूचना बता दूं कि हमारी संस्थान ने आप लोग के लिए जो ऑनलाइन टेस्ट सीरीज लाया है, तो ऑनलाइन टेस्ट सीरीज से ज़रूर जुड़े। मात्र 499 में हम आपको 30 ऑनलाइन टेस्ट करवाएंगे, जो कि आपके लिए बहुत ही फ़ायदाकारक होगा। आप जो है जब ऑनलाइन एग्जाम में बैठेंगे तो आपको अभ्यास पूरा बना रहेगा और किसी भी प्रकार की कमी आपको महसूस नहीं होगी, ठीक है। तो इसके लिए कुछ नहीं करना है आपको। अगर ऑनलाइन टेस्ट सीरीज से जुड़ना चाहते हैं तो आप seven zero seven zero six three four three four eight जो मेरा कॉन्टैक्ट नंबर है, इससे आप बात कर सकते हैं और जो है आप परचेज यहाँ से कर सकते हैं। और जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है वेबसाइट का, वहाँ से भी आप परचेज कर सकते हैं, ठीक है। Seven zero seven zero six three four three four eight मात्र फोर नाइन्टी नाइन चार्ज है, जिसमें आपको थर्टी ऑनलाइन टेस्ट प्लस आपके पीडीएफ्स और वीडियो लेक्चर्स करवाए जाएंगे। तो इससे ज़रूर जुड़ें, आपको ज़रूर फ़ायदा मिलेगा, ठीक है। और बहुत लोग बोलते हैं सर एग्जाम होगा कि नहीं होगा। स्टूडेंट, सरकार की तरफ से सब कुछ तैयारियां की जा रही है और 99% चांस रखिए कि एग्जाम होगा ही, एक परसेंट में ही जो है कुछ भी हो सकता है, लेकिन 99% चांस है कि आपका एग्जाम बिल्कुल होगा, ठीक है, क्योंकि सरकार इसके पीछे पूरा तैयारी जोर शोर से कर रही है। चलिए सबसे पहला क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। किसी भी छोर से शुरू करने पर यदि किसी व्यक्ति में आपका नंबर ग्यारहवां है तो यह बताइए कि पंक्ति में कुल कितने व्यक्ति हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे मैंने बताया था कि लेफ्ट प्लस राइट, अगर आपका ग्यारहवां है तो ग्यारह व्यक्ति और इधर हैं, ठीक है। और टोटल चूंकि आपको जोड़ करके ग्यारह है तो आपका जो है एक घटा दिया, क्योंकि ग्यारह में भी आइएगा इधर भी ग्यारह में आ गए तो एक घटा दिया, यानी left plus right minus one कर लेते हैं, यानी बाईस में से एक गया इक्कीस, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा दो। तो यहाँ पे कुछ नहीं है, left plus right minus one, ठीक है। और एक व्यक्ति है, चूंकि आपका ग्यारह उधर से है इधर से भी ग्यारहवा है, तो आप अकेले ही ग्यारहवा जो पोजीशन है वो दोनों तरफ से आ गया, तो आप एक ही काउंट करेंगे, तो यानी ग्यारह ग्यारह बाईस में से एक गया इक्कीस, ऐसे भी सिंपली समझ सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर दो पर। अमन नमन से तेज दौड़ता है, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या करें, ग्रेटर लेस देन बनाएंगे। अमन के बारे में बोला, अमन किससे तेज दौड़ता है, अमन ग्रेटर देन नमन, ठीक है, नमन से तेज दौड़ता है, किंतु दीवान मोनू से तेज दौड़ता है, किंतु जो है दीवान, दीवान जो है मोनू से, तो ये भी अलग बना लेते हैं, दीवान मोनू से तेज दौड़ता है, दीवान मोनू से तो तेज दौड़ता है, किंतु विजय जितना तेज नहीं दौड़ता, किंतु विजय जितना तेज नहीं दौड़ता। तो सबसे तेज कौन दौड़ता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ बोल रहा है कि अब देखिए अमन नमन से तेज दौड़ता है, एक अलग बना लिए, किंतु दीवान मोनू से तेज दौड़ता है। दीवान जो है मोनू से तेज दौड़ता है, किंतु विजय जितना तेज नहीं। तो विजय जितना तेज नहीं तो यहाँ पे विजय आ जाएगा और उसके आगे कौन आ जाएगा? दीवान आ जाएगा, उसके आगे मोनू आ जाएगा, ठीक है। तो अब पूछ रहा है सबसे तेज कौन दौड़ता है, ठीक है। तो चूंकि यहाँ पे देखिए विजय जितना नहीं बोला है तो अमन और नमन का बीच में कंपैरिजन नहीं करवाया, तो हम विजय को यहाँ भी रख सकते हैं, ठीक है। तो सबसे तेज कौन दौड़ता है? तो विजय ही होगा। यहाँ पर फिर से एक बार क्वेश्चन को, अमन नमन से तेज दौड़ता, अमन केवल नमन से तेज दौड़ रहा है, किंतु दीवान मोनू से तेज दौड़ता है, किंतु दीवान जो है मोनू से तेज दौड़ता है, ठीक है, किंतु विजय जितना तेज नहीं, यानी विजय सबसे ज्यादा यहाँ पे तेज दौड़ता है। अमन के बारे में बोला है किंतु विजय जितना नहीं, तो यहाँ पर विजय को सबसे आगे हम कर दिए हैं, तो सबसे तेज कौन दौड़ता है? तो क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर तीन विजय, ठीक है, ऑप्शन नंबर तीन कौन हो जाएगा? विजय। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुस्तकों की एक पंक्ति में गणित की पाठ्य पुस्तक बाईं ओर से आठवीं और दाईं ओर से तेरहवीं है, ठीक है। तो मैंने बताया left plus right minus one कर देते हैं, टोटल निकालने के लिए क्या करते हैं, left plus right minus one कर देते हैं, आंसर आ जाएगा। तो क्या बोला कि बाईं ओर से कितनी है गणित पाठ की पुस्तक की बाईं ओर से आठवीं और दाईं ओर से कितनी है तेरहवीं, तो आठ प्लस तेरह कर देंगे, बायां प्लस दायां, मैंने बताया था टोटल इक्वल टू क्या हो जाता है, left plus right minus one, ठीक है, दायां प्लस बायां माइनस वन, तो माइनस वन, अठारह तीन इक्कीस में से एक गया बीस, आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। एकदम ये सूत्र याद रखेंगे, left plus right minus one, इसको नहीं भूलिएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट है सोलिडिटरी सोलिड सॉरी सोलिडरिटी सॉलिडरिटी में अक्षरों के ऐसे कितने जोड़े हैं जिनके ठीक बीच उतने ही अक्षर हैं जितने अंग्रेजी वर्णमाला। हम देखिए ये क्वेश्चंस बहुत आसान होता है इससे, लेकिन समझ अगर आ गया तब इसमें कुछ नहीं करना होता है कि अल्फ़ाबेट में जो पोजीशन है दोनों के बीच में, क्या वही पोजीशन यहाँ शब्द में है, तो इसके लिए क्या करते हैं, जो शब्द है जैसे एस है, एस से गिनना शुरू कीजिए, एस के बाद क्या हो, हो जाता है अल्फ़ाबेट में शुरू करेंगे S T U V W X Y Z A B, ठीक है, कोई शब्द आया नहीं आया। फिर जैसे ओ है, O P Q R S T U V W, कोई शब्द मिल रहा है नहीं मिला है। L M N O P Q R S नहीं मिला। उसके बाद L L M N O P Q R S नहीं मिला। I J K L M N O नहीं मिला। D E F G H I नहीं मिला। A B C D E नहीं मिला। आर एस टी ये मिल गया, जो पोजीशन अल्फाबेट वही टी का पोजीशन आर एस टी के बाद भी है, आर एस टी एक ये हो गया, आर एस टी यू नहीं, आई जे के इधर भी नहीं हुआ। अब फिर क्या करेंगे, बैकवर्ड डायरेक्शन में देखेंगे। अब देखिए Y Z A B C D, Y Z A B C D ये मिल गया, ई एफ जी एच, फिर T U V W X Y Z नहीं मिलेगा, उसके बाद है I J K L I J K L M N नहीं मिलेगा, R S T U V W नहीं, ए बी सी डी नहीं मिलेगा, डी ई एफ़ जी कोई भी पोजीशन अब नहीं मिला, यानी दो, एक ये और एक ये दो, उतना ही क्रम में जो लेटर के बीच में गैप है जितना कि अल्फ़ाबेट में होता है, इसलिए हम जहाँ से लेटर है वहाँ से अल्फ़ाबेट पढ़ना शुरू करेंगे, जो शब्द उसके सामने वही पोजीशन आ जाता है उसको हम काउंट कर लेते हैं। तो टोटल दो हो गया, ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा यहाँ पे दो, ठीक है। अब बोल रहा है घड़ी के घंटे की सुई बहत्तर घंटे में कितने चक्कर पूरा करेगी? घंटे की सुई बहत्तर घंटे में, ठीक है, तो इसमें बारह घंटे में एक घंटे पूरा करती है तो बहत्तर घंटे में, तो घड़ी की घंटे की सुई बहत्तर घंटे में कितने चक्कर पूरा करेगी? तो बारह घंटे में, तो बहत्तर घंटे में, तो बारह से भाग दे दीजिए तो छः चक्कर पूरा करेगी। क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, ठीक है। अब फोटोग्राफ में एक व्यक्ति की ओर संकेत करते हुए टीना ने कहा, एकदम बिल्कुल अपने पर लेके बनाइए, बन जाएगा। वह मेरे चाचा की, वह मेरे चाचा की पुत्री का भाई है, वह मेरे चाचा की पुत्री का, यानी उसका भतीजा हो जाएगा। फोटोग्राफ में दिखाए गए व्यक्ति का टीना से क्या संबंध है? तो व्यक्ति क्या भतीजा ही होगा? नहीं, अगर चचेरी बहन का बेटा क्या भतीजा ही होगा ना। एक सेकेंड, फोटोग्राफ में एक व्यक्ति की ओर संकेत करते हुए टीना ने कहा, वह मेरे चाचा की पुत्री का भाई है, वह मेरे चाचा की पुत्री, अच्छा वह मेरे चाचा की पुत्री यानी उसकी बहन का ही भाई भाई हो गया फोटोग्राफ में, तो यहाँ पर चचेरा भाई होगा, सॉरी चचेरा भाई होगा, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, चचेरा भाई हो, अपने ऊपर लेके बनाइएगा तुरंत बन जाएगा। घड़ी की मिनट व घंटे वाली सुई के बीच में एक मिनट में बनने वाले कोण का मान कितना होता है? ठीक है, तो एक मिनट में घड़ी की मिनट और घंटे वाली सुई के बीच एक मिनट में बनने वाला कोण का मान कितना हो जाएगा? तो यहाँ निकाल लेंगे, घड़ी के मिनट की सुई व घंटे वाली सुई, ठीक है, चूंकि एक घंटा में साठ मिनट वो घूमती है के बीच एक मिनट में, तो एक मिनट में कितना डिग्री का कोण बनेगा? तो यहाँ पर अब यहाँ क्वेश्चन बोला मिनट वाली सुई, तो आप जानते हैं कि मिनट वाली सुई जो है साठ मिनट में एक घंटा में तीन सौ साठ डिग्री घूम जाती है। ये टोटल घड़ी कितना होता है तीन सौ साठ डिग्री। तो चूंकि आपका जो है 60 मिनट में यह 360 डिग्री घूम जाती है तो इसलिए एक मिनट में कितना 360 बटे साठ कर लेंगे तो यानी छः छः का छत्तीस, ठीक है तो छः डिग्री छः डिग्री कितना कोण बनाएगी? छः डिग्री। चूंकि 60 मिनट में 360 डिग्री बनाती है तो एक मिनट में कितना बनाएगी? छः डिग्री बनाएगी। समझ गए होंगे आप। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। रवीना दिनेश की पत्नी है। रवीना किसकी पत्नी है? दिनेश की। तो रवीना को दिनेश के बगल में कर देते हैं, रवीना माइनस कर देते हैं, दिनेश की पत्नी है, ठीक है। रवीना दिनेश की पत्नी है। मोहन और प्रभु भाई हैं। मोहन दिनेश का भाई है, ठीक है। मोहन जो है दिनेश का भाई है, मोहन। और क्या बोलता है एक बीच में, मोहन और प्रभु, प्रभु भी भाई ही है। तो यहीं पर इसको सेम लेवल में ही प्रभु को भी रखते हैं, सेम लेवल में ही। आ, थोड़ा सा स्पेस की कमी हो गई तो प्रभु भी यहाँ घुसा देते हैं बीच में, क्योंकि दोनों आपस में भाई ही है। प्रभु का रवीना से क्या संबंध है? तो प्रभु कौन लगेगा? देवर लगेगा ना रवीना का, ठीक है। पति का भाई भी बोल, आ, एक सेकेंड फिर से, रवीना दिनेश की पत्नी है, रवीना जो है दिनेश की पत्नी है। मोहन और प्रभु भाई है, मोहन और प्रभु भाई है, मोहन और प्रभु भाई है। मोहन दिनेश का भाई है, दिनेश का ही भाई है मोहन भी, तो ये दोनों भाई है। प्रभु का रवीना से संबंध, तो प्रभु का, ये प्रभु जो है रवीना का कौन लगेगा? देवर, यानी पति का भाई, पति का भाई, चाचा मामा भतीजा, पति का भाई होगा। ऑप्शन नंबर एक, ठीक है, इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर एक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। यदि मैं दक्षिण की ओर अपना दायां हाथ फैलाकर खड़ा हूं, अब देखिए सबसे पहले ये हो गया उत्तर, ये हो गया दक्षिण, ये हो गया पूरब, ये हो गया पश्चिम। तो दक्षिण की ओर दायां हाथ तभी होगा जब आपका मुख इधर होगा, पूरब की ओर, ठीक है। तो आपका मुख पूरब की ओर होगा तो पीठ किधर होगा? पश्चिम, क्योंकि यहाँ पे व्यक्ति खड़ा होगा तभी उसका दायां हाथ इधर जाएगा, ठीक है। तो अगर वह पूरब की ओर मुख करके खड़ा है तो उसका पीठ किधर होगा? पश्चिम की ओर होगा। तो आंसर क्या हो जाएगा? पश्चिम, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। दिए गए अव्यवस्थित शब्दों के अक्षरों को सार्थक शब्द व्यवस्थित करने पर कौन सा एक रंग नहीं है? तो यहाँ पर देखिए ये वायलेट बन जाएगा, वायलेट, ठीक है, और ये फ्लावर बनेगा, ठीक है। तो ये ऑप्शन नंबर बी नहीं होगा, ये ऑरेंज बन जाएगा और ये पर्पल बन जाएगा। यदि अंग्रेजी वर्णमाला में बी ए हो जाता है और पी ओ हो जाता है, क्या बोलता है? अंग्रेजी वर्णमाला में बी ए हो जाता है, यानी एक पीछे चला जाता है, तो के क्या हो जाएगा? के से एक पहले क्या हो जाता है? जे, ऑप्शन नंबर डी।
निम्नलिखित में से कौन सा अक्षर है जो बाएँ से बारहवें अक्षर के बाद आता है और तेरहवें अक्षर से पहले आता है? ठीक है, तो बाएँ बाएँ से बारहवां अक्षर जे के आप कर सकते हैं, तो यहाँ पर एल होता है बारहवां, ठीक है, बाएँ से, और दाएँ से तेरहवें अक्षर से पहले आता है, दाएँ से तेरहवां, तो दाएँ से तेरहवां अगर देखिए तो सत्ताईस में तेरह चला गया तो चौदह, तो चौदह हो गया आपका, किसका हो गया, एम एन का, तो एन के पहले आना चाहिए, ठीक है, तो एम एन के पहले, ठीक है, और दाएँ से तेरहवें अक्षर से पहले आता है, तो दाएँ से तेरहवां एन हो गया, उससे पहले आएगा तो ये तो आएगा नहीं, ये भी आएगा नहीं, ओ पी है, ओ पी तेरह में, तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा सटीक पी ही होगा, ठीक है, पी हो जाएगा क्योंकि पी जो है एन के इधर ही है और ओ 26 में से ही घटाया होगा पोजीशन, मुझे लगता है पी ही इसका आंसर है, ठीक है, तो आप लोग ही सोच लेंगे। सी माता है ए और बी की, सी जो है किसकी माता है, ए और बी की। यदि डी पति है बी की, डी क्या है, पति है बी की, तो सी कौन है डी की, तो सी कौन है डी की, सी कौन है डी की, सासू माँ, सासे होगी ना, ऑप्शन नंबर दो। बारह घंटे में घड़ी के बजने की संख्या, ठीक है, तो टोटल कितने बार, जैसे बारह बजा तो बारह बार बजेगा, फिर सबको जोड़ दीजिए, ठीक है, बारह घंटे में घड़ी के बजने की संख्या कितनी बार होगी, बारह में बारह, फिर जब एक बजेगा एक, फिर उसमें जोड़ दीजिए दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, ठीक है, तो दस नौ उन्नीस, उन्नीस और जो है पंद्रह, चौंतीस छः चालीस, पाँच पैंतालीस, तीन अड़तालीस, तीन अड़तालीस, तीन बावन, सॉरी अड़तालीस तीन इक्यावन, दो तिरपन, एक चौवन, चौवन बारह, चौवन बारह, कहीं मिस्टेक हुआ हो गया, बारह एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ नौ दस, ठीक है, सबको जोड़िए तो शायद यही होगा इसका। बारह घंटे में घड़ी के बजने की संख्या बारह एक तेरह, दो पंद्रह, तीन अठारह, चार बाईस, पाँच सत्ताईस, छः तैंतीस, तैंतीस सात चालीस, आठ अड़तालीस, अड़तालीस दस अंठावन, अंठावन और नौ, सड़सठ। अच्छा ग्यारह भी तो बजेगा, सड़सठ और ग्यारह ग्यारह अठहत्तर, ठीक है, बिल्कुल सही जवाब अठहत्तर होगा। टोटल काउंट कर लेंगे, जो एक घड़ी होता है बजने वाला, उसका बोला कितने बार, तो वो जितना बजता है उतना ही बार बजे, जैसे बारह बजे वो बारह बार बजता है, एक बजे एक बार बजता है, तो हम ग्यारह तक काउंट कर लेंगे, ठीक है, बारह से लेके या एक से लेके बारह तक काउंट कर लेंगे, वही हो जाएगा। इक्कीसवीं सदी का प्रथम दिन कौन सा होगा? ठीक है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो आप जानिए 2000 तक में हम जानते हैं, जैसे इक्कीसवीं सदी है, ठीक है, तो इक्कीसवीं सदी में पहला दिन क्या हो जाएगा आपका, वन वर्ड ही हो जाएगा, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सोमवार। कैसे? क्योंकि हम जानते हैं कि 2000 इक्कीसवीं सदी मतलब 2000 के बाद और 2100 के पहले, ठीक है, तो इधर तक ज़ीरो ऑड डे हो जाएगा, और पहला दिन जब इसमें एंट्री होगा तो एक ऑड डे होगा, और ज़ीरो को रविवार बोलते हैं और एक को हम क्या बोलते हैं, सोमवार, तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, सोमवार ऑड डे, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर दो, क्योंकि 400 से जितने जितने भी वर्ष में भाग लग जाते हैं तो उसमें ज़ीरो ऑड डे होता है, वहां तक ज़ीरो हो गया और एक दिन ही एक्स्ट्रा हुआ इक्कीसवीं सदी का, तो एक ऑड डे हम सोमवार को बोलते हैं। निम्नलिखित में कौन सा बार शताब्दी का अंतिम बार नहीं हो सकता है? तो वो बुधवार जो है अंतिम बार नहीं हो सकता, याद रखेंगे बस। यदि आगामी परसों रविवार है तो आगामी कल, तो परसों रविवार है, अगर मान लीजिए परसों रविवार है तो आज शुक्रवार होगा, तभी परसों रविवार है, बीच में शनिवार हुआ, ठीक है, तो आगामी कल के, तो आगामी, यदि आगामी परसों रविवार है तो आगामी कल के यानी शनिवार के के दिन गत परसों, पिछले परसों कौन सा दिन था, तो बृहस्पतिवार या उसको गुरुवार बोलते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर यदि अरुण उत्तर की ओर अभिमुख होकर सिर के बल खड़ा है, उत्तर की ओर अभिमुख होकर के सिर के बल, यानी इधर इसका मुख है, इस दक्षिण की ओर मुख है, उसका बायां हाथ, तो उसका उसका जो है बायां हाथ किस दिशा में होगा, तो उसका बायां हाथ जो हो जाएगा वो पूरब दिशा में ही होगा, क्योंकि इधर मुंह खड़ा है नीचे करके, तो उसका बायां हाथ किधर हो जाएगा, पूरब की ओर, ठीक है। इधर मुंह रहेगा तो स्वाभाविक है कि उसका जो है बायां हाथ जो है इधर की ओर रहेगा।
पूरब की ओर। क्या हो जाएगा? पूरब की ओर। निखिल अपने भाई रोहन से आयु में आठ वर्ष छोटा है। रोहन की क्या होगी जब वह निखिल के आयु में दुगुना बड़ा हो? अब देखिए क्या बोलता है, निखिल अपने भाई रोहन से आयु में आठ वर्ष छोटा है। निखिल अपने भाई रोहन से आठ वर्ष छोटा है। तो निखिल का उम्र अगर मान लीजिए एक्स है तो उसका भाई का उम्र कितना, निखिल का भाई का एक्स प्लस आठ, ठीक है। ये रोहन है, रोहन का एक्स प्लस आठ हो गया, ठीक है। अब यह दुगुना बड़ा हो जाता है, दुगुना बड़ा हो जाता है, यानी इसे आठ वर्ष का बड़ा है, सोलह वर्ष, तो उसका क्या हो जाएगा, दुगुना बड़ा है तब हो, ऐसे आठ वर्ष है इसका तो दुगुना बड़ा है तो सोलह वर्ष होगा, तभी इससे दुगुना बड़ा होगा। तो ऑप्शन नंबर चार। एक मैदान में कुछ बत्तख और क्या है, बकरे हैं। एक मैदान में क्या है, कुछ बत्तख और बकरे हैं। कुल मिलाकर सतहत्तर सिर और 224 पैर हैं। तो ये बहुत कॉमन सा क्वेश्चन है। एक मैदान, तो यहाँ पे बोल रहा है कि मैदान में कुछ बत्तख और बकरे हैं, ठीक है। तो मैदान में बत्तख और बकरे की संख्या मिलाकर कितना है, सतहत्तर है। तो आपको पता होगा कि सर तो दोनों के का एक ही होता है, लेकिन बकरे के पैर कितने होते हैं, चार, और बत्तख के पैर कितने होते हैं, दो, ठीक है, यही होता है। तो ये आपका बकरे का चार हो गया, बत्तख का दो, ठीक है। और संख्या अगर मान लेते हैं, माना कि बत्तख की संख्या संख्या x, ठीक है। तो यहाँ पर ने टोटल अगर हम संख्या मान लेते हैं तो अगर टोटल यहाँ पे बत्तख की संख्या ही मान लीजिए, टोटल आपको दिया हुआ है सिर की संख्या सतहत्तर, तो यह बकरे की संख्या कितनी हो जाएगी, बत्तख की संख्या x मान लिए तो बकरे की संख्या कितनी हो जाएगी, सतहत्तर माइनस एक्स, सिंपल सी बात है, क्योंकि दोनों मिलाकर के सतहत्तर सिर है ना, एक ही ही सिर होगा। तो बकरे की संख्या सतहत्तर माइनस एक्स, तो दोनों का पैर का कितना है, 224, तो एक बत्तख के कितने पैर, दो पैर, तो टू एक्स प्लस एक बकरे के कितने पैर, चार पैर, seventy seven minus x equal to क्या कर लीजिए, 224, यही हो गया, ठीक है। अब देखिए टू एक्स प्लस गुना कर लीजिए, सचौक अट्ठाईस आठ बाकी दो, सतहत्तर गुने चार कर लीजिए, सचोक अट्ठाईस का आठ बाकी दो, सचोक अट्ठाईस दो तीस, तीन सौ आठ, तीन सौ आठ हो गया minus four x equal to दो सौ चौबीस, ठीक है, यही हो गया। अब इसको इधर ले जाइए, two x minus four x minus two x equal to दो सौ चौबीस, तीन सौ आठ में माइनस में चला जाएगा, दो सौ चौबीस घटा लीजिए, आठ में से चार गया चार, दस में से दो गया आठ, और यहाँ बच गया दो में दो चौरासी, ठीक है, तो माइनस चौरासी, तो ये ये कट गया, तो x equal to क्या हो गया आपका बयालीस। तो यानी बकरे की संख्या कितनी हो गई, ये सॉरी बत्तख की संख्या कितनी हो गई बयालीस। पूछ क्या रहा था, बत्तखों की संख्या, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा दो, बयालीस। समझ गए होंगे इस टाइप के क्वेश्चंस को बनाने के लिए ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। चलिए अब कुछ मैं डिलीट कर देता हूँ। ये क्वेश्चन जो है, अतिथियों को आशा का परिचय कराते हुए भास्कर ने कहा, उसके पिता और मेरे पिता के इकलौते पुत्र हैं। सिंपल सी बात है, वो स्वयं है, उसके पिता मेरे पिता के इकलौते पुत्र हैं, यानी वो स्वयं ही है। तो भास्कर वह लड़की से वो आशा से कैसे संबंधित है, पुत्री के रूप में। और यहाँ पर आ, मैंने बताया था, आप अपने से आगे बैठी हुई महिला की ओर देखते हुए अमित ने कहा, वो मेरी पत्नी की बहन है। उस महिला से अमित का क्या संबंध है, साली। पत्नी की बहन क्या कहलाती है, साली, ठीक है। और ये क्वेश्चंस शायद मैंने अभी पॉज किया था, हो सकता है उसमें छूट गया। तो यहाँ पर जो है क्वेश्चंस को फिर से मैं एक बार रिपीट कर दूं। एक मैदान में कुछ बत्तख और बकरे हैं, तो बत्तख को एक्स मान लीजिए, तो बकरे की संख्या कितना हो जाएगी, ठीक है, फिर से मैं बना दूं। जैसे मैदान में बत्तख और बकरे कुल मिलाकर सतहत्तर सिर हैं, तो मान लेते हैं हम, माना कि बत्तख कितना है एक्स, तो बकरा कितना हो गया सतहत्तर माइनस एक्स। तो बकरे के यहाँ पर बत्तख के दो पैर और बकरे के कितना चार, तो सतहत्तर माइनस एक्स, फोर इंटू सतहत्तर माइनस एक्स इक्वल टू दोनों पैरों की संख्या दो सौ चौबीस सॉल्व करेंगे, एक्स का वैल्यू आ जाएगा आपका फोर्टी टू, कर लेंगे, ठीक है। चलिए अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। एक लड़के की ओर इशारा करते हुए बीना ने कहा, वह मेरे दादाजी, वो वह मेरे दादाजी एक लौते पुत्र का पुत्र है, वह मेरे दादाजी के इकलौते पुत्र का पुत्र है, यानी उसके पिताजी का पुत्र है। वह लड़का बीना से क्या संबंधित है, कैसे संबंधित है? तो सिंपल सी बात है, भाई ही होगा। दादाजी के इकलौते पुत्र का पुत्र क्या होगा, उसका भाई ही होगा बीना का, सिंपल सी बात है, भाई। अगर दक्षिण पूर्व उत्तर हो जाए, उत्तर पूर्व पश्चिम हो जाए, आगे भी परिवर्तन का ये क्रम जारी रहे तो पश्चिम क्या हो जाएगा, सिंपल सी बात है, दक्षिण पूर्व। अब यहाँ पर डायरेक्शन हम कर लेते हैं, ये क्या होता है उत्तर, ये होता है दक्षिण, ये होता है पूरब, ये, ये होता है पश्चिम। अब क्या बोलता है दक्षिण पूर्व, तो दक्षिण पूर्व ये हो गया, दक्षिण पूर्व क्या हो जाता है उत्तर हो जाता है, दक्षिण पूर्व क्या हो जाता है आपका उत्तर हो जाता है। यानी हम लोग जो है यहाँ पर कितना डिग्री बढ़ रहे हैं 90 और इधर 45, ठीक है।
यानी 135 डिग्री का कोण हम बना करके आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है। उत्तर पूर्व पश्चिम हो जाता है। अब देखिए उत्तर पूर्व, ये हो गया आपका उत्तर और ये पूर्व, ये हो गया आपका कौन सा, उत्तर पूर्व पश्चिम हो जाता है। फिर वही काम हो गया है, तो पश्चिम क्लॉक एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, ठीक है, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूम रहा है, तो ये इधर की ओर बढ़ेगा, तो पश्चिम क्या हो जाएगा, तो पश्चिम क्या हो जाएगा, यहाँ से ये ये डायरेक्शन में आ जाएगा। ये कौन सा है डायरेक्शन, दक्षिण पूर्व, क्या हो जाएगा, दक्षिण पूर्व, ठीक है। जितना डिग्री का कोण बना करके आगे बढ़ रहा है उतना हम आगे बढ़ाते चल जाएंगे। और डायरेक्शन देखें, क्लॉक है कि एंटी क्लॉक। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। एक दिन मैं और आप सुबह के वक्त आपस में एक दूसरे के सामने खड़े होकर बातें कर रहे थे, जिसमें मेरी छाया आपके दाईं ओर बन रही थी। तो देखिए, सुबह के समय में आप गौर कीजिएगा, सुबह के समय में पूर्व सूरज का जो है मुंह किधर रहता है, पूरब की ओर, यहाँ पे सूरज है, और बोल रहा है कि आमने सामने, जिसमें मेरी छाया आपके दाईं ओर, यानी आपके दाईं ओर बन रही थी, तो यहाँ पर अगर यहाँ से लाइट आएगा तो परछाई इधर बनेगा, और वही व्यक्ति का इस साइड जो है दायां होगा, ठीक है, जिसका मुख जो है दक्षिण की ओर होगा, दक्षिण की ओर होगा, सिंपल सी बात है, इधर मुख होगा तभी उसका इस साइड में परछाई बनेगा, ठीक है। तो आप किस दिशा की ओर खड़े थे, से मेरी छाया आपकी दाईं ओर बनी, ठीक है। तो सिंपल सी बात है, दक्षिण की ओर खड़े थे तभी तो उस व्यक्ति की छाया इसके दक्षिण की ओर बनी है, ठीक है। तो दो, ये भी याद रखना, सूर्योदय के समय दो फॉर दक्षिण दो फॉर दायां, ठीक है, दो फॉर दक्षिण दो फॉर दायां, ठीक है। तो दाईं तभी बनेगा जब उसका मुख दक्षिण की ओर होगा, दो फॉर दक्षिण दो फॉर दायां। तो ये सनलाइट के आप जो भी इमेज बनता है उसको देख करके कर सकते हैं, और ये सब मैंने वीडियो लेक्चर में अच्छे समझाया, उसको देख लीजिए। गरिमा का परिचय देते हुए राकेश ने कहा, उसके पिताजी मेरे पिताजी के एकलौते पुत्र हैं। गरिमा के बारे में बोलता है, राकेश ने कहा उसके पिताजी, गरिमा के जो पिताजी हैं वो मेरे पिताजी के एकलौते पुत्र हैं। यहाँ राकेश वो स्वयं है। आप बताइए राकेश गरिमा से किस प्रकार, तो पिताजी हो गया, क्या हो गया, पिताजी हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, बालिका शिक्षा को महत्ता देना उचित है। बालिका, बालिकाएं बालकों से अधिक बुद्धिमती बुद्धिमती हैं। अतीत में बालिकाओं को बुरी तरह से विभेदित किया जाता था। किसी सामाजिक परिवर्तन के नेतृत्व में केवल बालिकाएं समर्थ हैं, ठीक है। तो देखिए, सबसे ज़्यादा जो समाज के परिवर्तन में अगर उत्थान की बात करें तो महिलाओं का योगदान बहुत बड़ा होता है। अगर पुरुष शिक्षित होता है तो उससे ज़्यादा प्रभाव नहीं होता है, लेकिन अगर एक महिला शिक्षित होती है तो पूरा परिवार शिक्षित होता है, ये बात आप जानते होंगे। तो ये सबसे ज़्यादा है, ठीक है।
देखिए, इसमें सारा आंसर आपको सही लगेगा, लेकिन जो सबसे ज़्यादा उपयुक्त है उसको हम वहाँ पे क्लिक करेंगे। बार बार ये मैं इसलिए कहता हूँ कि आप लोग यहाँ पे कंफ्यूजन नहीं क्रिएट करेंगे ये भी होगा, वो भी। जो ज़्यादा उपयुक्त है वो हम ज़्यादा पहले क्लिक कर देंगे। यदि कोई विद्यार्थी आपका सम्मान नहीं करता है तो आप उसे डांटेंगे, बिल्कुल नहीं डांटेंगे, क्यों? उसकी उपेक्षा करेंगे, ये भी नहीं करना है, परीक्षा में कम अंक देंगे, इनमें से कोई नहीं काम करेंगे। ऐसा कुछ भी नहीं करेंगे कि अब वो आपको सम्मान नहीं दे, उसको हम बहुत करेंगे, समझा सकते हैं कि बड़ों को आदर करना चाहिए, ये कर सकते हैं, लेकिन आप कोई भी एक्टिविटी नहीं कर सकते एज ए शिक्षक। निम्न में से किस स्तर में बच्चे अपने समकक्षी वर्ग के सक्रिय सदस्य बनते हैं? तो सिंपल सी बात है, किशोरावस्था में ही क्या होता है, बच्चे अपने समकक्षी वर्ग के सक्रिय सदस्य बन जाते हैं, एक्टिविटी शुरू हो जाती है किशोरावस्था में। एक सामान्य बारह वर्ष उम्र के बच्चे में सबसे अधिक होना संभव है, कुल प्रेरक समन्वय में कठिनाई, समकक्षी के अनुमोदन के लिए बेचैनी, ठीक है, तो वो जो समकक्षी के साथ बातचीत करने के लिए हर हमेशा परेशान रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी विद्यार्थी की सबसे महत्वपूर्ण उत्तरदायित्व की अनुभूति, आज्ञाकारिता, तो आज्ञाकारिता सबसे महत्वपूर्ण विशेषता है, सहभागिता ईमानदारी भी है, लेकिन सबसे ज्यादा आज्ञाकारिता होनी चाहिए स्टूडेंट्स में, ठीक है। बुनियादी स्तर पर मातृभाषा में शिक्षा देना बेहतर है क्योंकि यह बच्चों में आत्मविश्वास का विकास करेगा, प्राकृतिक वातावरण बच्चों को सीखने में सहायता मिलती है, बच्चे जल्दी सीखते हैं, तो ये सबसे ज़्यादा यहाँ पे उपयुक्त आंसर है। और अभी आपको पता होगा कि त्रिभाषा फार्मूला के तहत जो है अब लोकल लैंग्वेज में बच्चों की पढ़ाई की जाएगी पूरे भारत में नई शिक्षा नीति 2020 के तहत। शिक्षा का उद्देश्य होना चाहिए विद्यार्थियों में व्यावसायिक कुशलता का विकास करना, व्यवहारिक जीवन के लिए विद्यार्थियों को तैयार करना। बिल्कुल व्यवहारिक जो जीवन है उसके लिए ये सबसे ज़्यादा उपयुक्त आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, खिलौने की आयु। खिलौने की आयु क्या है? पूर्व बाल्यावस्था को आप जानते ही होंगे। अब देखिए चार संख्याओं में से पहले तीन का औसत पंद्रह, ठीक है, तो पंद्रह तिया पैंतालीस, औसत टोटल हो गया पैंतालीस, अंतिम तीन का औसत सोलह, सोलह तिया अड़तालीस, ठीक है। यदि अंतिम संख्या उन्नीस है, उसमें अंतिम संख्या क्या बोलता है, उन्नीस है, अंतिम संख्या क्या बोलता है, उन्नीस है, तो यहाँ पर हो गया आपका सोलह दूनी बत्तीस और उन्नीस कर लेते हैं, बत्तीस और उन्नीस, नौ दो ग्यारह क्या एक बाकी एक तीन एक चार एक इक्यावन, ठीक है, इक्यावन। तो पहली संख्या क्या है, तो पहली संख्या आपको पूछ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसको विभिन्न तरीका से बना सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए चार संख्याओं में से पहले तीन का औसत कितना दिया है, पंद्रह, तो चार संख्या में पहले तीन का हो गया आपका औसत पंद्रह, तो टोटल पैंतालीस हो गया। अंतिम तीन का चार ही संख्या, तो अंतिम तीन में एक बोलता है सोलह और जो है दो कितना, दो का क्या बोलता है, अंतिम तीन का औसत सोलह है, ठीक है, अंतिम तीन का कितना है, सोलह तिया अड़तालीस हो गया ये टोटल, ठीक है, पैंतालीस और अड़तालीस जोड़ दिए। यदि अंतिम संख्या उन्नीस है तो पहली संख्या क्या है, ठीक है, तो यहाँ पर हम उन्नीस इसमें से घटा लेते हैं, तो चार संख्याओं में पहले तीन का औसत क्या है? पंद्रह। तो पंद्रह तिया पैंतालीस टोटल हो गया, अंतिम तीन संख्याओं का अड़तालीस, यानी सोलह तिया अड़तालीस हो गया। तो टोटल तीन और तीन छह संख्याओं का औसत टोटल कितना हो गया आपका? तिरानवे। तो छह संख्या में ये टोटल तिरानवे हो गया, तो जिसमें कि अंतिम बोल रहा है कि छठा अंतिम क्या है? उन्नीस है। तो अंतिम वाला घटा दिया उन्नीस, तो यहाँ पे घटाइए तो आपका हो जाएगा तिरानवे, तिरानवे में उन्नीस गया तो चौहत्तर, ठीक है, चौहत्तर। अब इधर एक ही घटा है छः में, इधर तो पाँच बचा लगभग पाँच से भाग दे दीजिए तो पंद्रह, पंद्रह पच्चीस पचहत्तर होता है, तो पंद्रह और तो इसमें से देखिए ये सब तो ऑप्शन होगा नहीं, तो एक बढ़ा करके एक में घटा सकते हैं। तो ये क्या होगा कि ये क्योंकि औसत न बोल रहा है पंद्रह, ठीक है, तो यहाँ पे हम पहला संख्या अगर हम सोलह दे दें तो दूसरा चौदह दे देंगे तो औसत हो जाएगा। तो इससे पंद्रह सोलह के ही अप्रोक्स होगा, तो आंसर क्या हो जाएगा? ए, ठीक है। जिस काम को पंद्रह व्यक्ति प्रतिदिन आठ घंटे काम करके, ठीक है, तो यहाँ पे कुछ नहीं करना, M one D one H one करते हैं equal to M two D two H two. पंद्रह व्यक्ति प्रतिदिन आठ घंटे काम करके इक्कीस दिन में काम कर सकते हैं। काम टोटल कितना होता है? पंद्रह व्यक्ति आठ घंटे काम करके इक्कीस दिन में काम कर सकते हैं, सॉरी इक्कीस। तो उसी काम को चौदह व्यक्ति प्रतिदिन छः घंटे काम करके कितना दिन में, तो ये डी टू निकालना है। तो अब यहाँ पर जो है कर लीजिए, काट लीजिए, सात दूनी चौदह, सात तिहाई इक्कीस, ठीक है, तो ये हो गया तीन दूनी छः, ठीक है, दो दूनी चार दूनी आठ, यानी डी टू इक्वल टू क्या हो गया तीस। आंसर क्या हो जाएगा तीस। M one D one H one, इसका फॉर्मूला होता है M one D one H one equal to M two D two M two D two H two, ठीक है। तो यानी एम हो गया आपका मेन पावर, डी हो गया डे हो गया, एच वन हो गया आवर, ठीक है, तो इस पे बना लेंगे। अब है नेक्स्ट क्वेश्चन, शांत जल में नाव की चाल 10 किलोमीटर प्रति घंटा है, ठीक है, और यह धारा के प्रतिकूल 6 घंटे में 45 किलोमीटर दूरी दूरी तय करती है। तो शांत जल में नाव की चाल कितना है, तो अगर मान लेते हैं नाव की चाल x मान लेते हैं, x equal to दस किलोमीटर प्रति घंटा हो गया, किलोमीटर पर आवर। यदि धारा के प्रतिकूल यानी विपरीत में छः घंटे में 45 किलोमीटर, तो इसका जो है चाल इक्वल टू क्या हो गया, दूरी बटे दूरी बटे समय, तो 45 बटे छः, ठीक है, दूरी बटे समय 45 बटे छः कर दिए, तो धारा की चाल। और ये शांत जल में x है और x माइनस वाई हमारा कितना है आपका 45 बटे छः और यहाँ पर x मेरा दस किलोमीटर है, दस किलोमीटर तो यहाँ पे पैंतालीस बटे छः कर लेते हैं, ठीक है। दस छः का साठ, दस छः का साठ हो गया ये तो यहाँ पर यही हो गया, ठीक है। तो यहाँ ऐसे हम करना चाहेंगे तो यहाँ पर हो गया आपका पैंतालीस बटे किलोमीटर, पैंतालीस बटे छः तो कर सकते हैं एलसीएम लेकर के दस छः का साठ में से पैंतालीस गया तो पंद्रह बटे छः तो काट लीजिए तीन दूनी छः, तीन पचे पंद्रह, तीन पचे पंद्रह, पाँच बटे दो, यानी टू पॉइंट फाइव। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, एक इसका सही जवाब हो गया, ठीक है। तो समझ गए होंगे ये। तो चाल बराबर क्या होता है, दूरी बट्टे समय, और दूरी यहाँ से हमने चाल निकाल लिया पैंतालीस बट्टे छः, और आपको पता होगा कि शांत जल में और जो प्रतिकूल में हो जाता है एक्स माइनस वाई, वाई मान लेते हैं धारा की चाल और एक्स नाव की चाल है, तो x minus y equal to पैंतालीस बट्टे छः हो गया। एक्स का वैल्यू हमको पहले से 10 किलोमीटर नाव का दिया हुआ है, वो पुट करके हम निकाल लेंगे, ठीक है। अब देखिए वृत्त की परिधि क्या होता है, टू पाई आर. देखिए जो आपके एग्जाम में है दो चार पाँच क्वेश्चंस मैथ के रहेंगे तो घबराना नहीं है, बस बनाना है, क्योंकि बेसिक आप लोग टेंथ तक पढ़े हुए हैं और वह इतना चाहता है कि आपको जानकारी होगा। Two pi r equal to क्या हो गया, दो सौ बयालीस। तो यहाँ पे वृत्त का क्षेत्रफल निकाल, पहले आर निकालिए, तो यहाँ पर देखिए पाई का वैल्यू क्या होता है, दो गुने बाईस बटे सात गुने आर इक्वल टू दो सौ बयालीस, ठीक है। आर बराबर क्या हो जाएगा, दो सौ बयालीस गुने सात बटे दो गुने बाईस, ठीक है। तो यहाँ कीजिएगा तो ग्यारह बारह में कट जाएगा, ठीक है। फिर ये आपका ग्यारह सते सतहत्तर बटे दो, यही हो जाएगा, यही होगा, क्योंकि दो सौ बयालीस आर इक्वल टू गुने सात बटे आपका दो गुने बाईस, ठीक है। तो बाईस एकम बाईस और बाईस एकम बाईस, ठीक है। तो ग्यारह सते सतहत्तर बटे दो यानी पैंतीस, सॉरी सतहत्तर बटे दो हो गया, यानी तो सतहत्तर बटे दो, सतहत्तर बटे दो यानी अगर आप काट लीजिए तो ये पॉइंट में आ जाएगा। तो फिर पाई आर स्क्वायर निकालिएगा, दशमलव में ही आएगा, ठीक है। तो जो भी होगा अपना निकाल लीजिएगा। पाई आर स्क्वायर, वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर होता है। तो पाई पाई आर स्क्वायर बाईस बटे सात गुने आर स्क्वायर क्या हो जाएगा, सतहत्तर बटे दो गुने सतहत्तर बटे दो, ठीक है। अब जो है ऐसे करके आप गुना करके दो से भाग दे दीजिएगा, पॉइंट फाइव में ही कोई आंसर आएगा। तो ऑप्शन नंबर एक ऐसे इसका सही जवाब है, ठीक है। अब देखिए छप्पन सौ पच्चीस वृक्षों के एक बगीचा लगाता है एक व्यक्ति, वह इन वृक्षों को इस प्रकार लगाता है कि जितने वृक्ष उतने पंक्ति। तो ये यहाँ पे कुछ नहीं, वर्गमूल निकालना है। छप्पन सौ पच्चीस का वर्गमूल निकालिएगा तो लास्ट में तो पाँच ही होगा और ये इधर सात ही होगा तो पचहत्तर होगा, ठीक है। वर्गमूल पाँच लास्ट में तो पाँच ही होगा, तो ऑप्शन देख लेंगे। जहाज जैसे कप्तान से संबंधित वैसे ही अखबार किससे संबंधित है? जहाज को कौन चलाता है? कप्तान। उसी पर अखबार को कौन चलाता है? संपादक। तो आंसर क्या हो जाएगा, बी, ठीक है।
मोची चमड़ा तो दर्जी कपड़ा, सिंपल सी बात है। एक महिला की ओर संकेत करते हुए साइमन ने कहा, वह मेरे पिता की एकमात्र बहन की पुत्री है। वह मेरे पिता की एकमात्र बहन की पुत्री है, यानी उसकी बुआ की बेटी है। वह महिला साइमन से किस प्रकार संबंधित है? सिंपल सी बात है, फुफेरी बहन। बुआ की बेटी क्या कहलाती है? फुफेरी बहन। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन हो चुका है, चलिए ठीक है। तो इस प्रकार हमने जो है निम्नलिखित शब्दों में से विषम शब्द चुनिए, चंद्रमा, ग्रहिका, पृथ्वी, उपग्रह। तो देखिए ग्रहिका कोई शब्द नहीं है यहाँ पर स्वरमंडल का, तो ऑप्शन नंबर बी। तो इस प्रकार हमने जो है यह कंप्लीट सेट किया है फिफ्टी क्वेश्चंस का, ठीक है। मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा, और जो लोग का कॉन्सेप्ट बिल्कुल कमज़ोर है तो वो जो है परचेज करके आप जो है लॉगिन करके पीडीएफ वीडियोस देख सकते हैं, उसमें जो है अच्छे से डिस्क्राइब किया हुआ है अच्छे से हर एक टॉपिक को, ठीक है। तो ज़रूर जुड़िए, seven zero seven zero six three four three four eight पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं आप, और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, उस पर जा करके डायरेक्ट आप डेमो दे सकते हैं, डेमो बिल्कुल फ्री है और ज्वाइन भी कर सकते हैं, ठीक है। Thank you so much watching for this video.